कल राम नवमी के साथ पूरे देश भर में नवरात्री के शुब पर्व समापन किया गया जी हां नौ दिन तक हर एक भक्त ने मादुर्गा की अराधना की और अब आपको हम कुछ ऐसी राशियों के बारे में बताने जा रहे हैं जी हां ये भी हम आपको बता दें कि नवरात्री के ठीक बारे सबसे बड़े राज योग का निर्माण होता हुआ ना रहा है जिसमें अब इन तीन राशी वाले जातकों की जिन्दगी राजा महराजा की तरह कटने वाली है बता दें आप लोगों को इन राशी वाले लोगों को अब अच्छाना की बहुत बड़ा फायदा मिलने के योग बन रहे हैं वविश्य में आपको बहुत से लाब के अवसर अब आपके हाथ लगने वाले हैं जिस जगा पर आप काम करते हैं वहां के लोगों से अब आपको पूरी सहायता मिलने वाली है वही अब आने वाले दिनों में आपके काम करने के तरीके में भी सुधार आते हुए दिखाई दे रहे कामकाज को लेकर जितनी भी बाधाएं उत्पन हो रही थी वो सभी बाधाएं अब आपकी जंदगी से दूर हो जाएंगे किसी ऐसे विक्ती से आपको सलाह मिल सकती है जो कि आपके भवश्य के लिए बहुत जादा फायदे मन होने वाली है चलिए अब आप से बात करते हैं उन तीन राश्यों के बारे में जो कि कोई और नहीं बलकि मेश, विशब और तुला है इसी तरह रोजाना अपनी राश्यों के बारे में जानने के लिए देखते रहे हमारा चानल और हमारे चानल को सबस्क्राइब करना ना भूले